दोस्तो राष्टे पर गुजरते हुए अचानक से सामने बिल्ली आ जाती है तो आप फोरण रुख जाते हैं। दोस्तो आज हम इसी बात को क्लिर करेंगे कि बिल्ली रास्ता क्यों काटती है। इसके साथ ही दुरघटनाओ की आसंका भी बनी रहती है। तो बही बैदिक जोतिस में बिल्ली को राहु की सवारी माना गया है। यही कारण है कि राहु की सवारी होने के कारण बिल्ली का रास्ता काटना असुब माना जाता है। क्योंकि ऐसी मानता है कि जिस तरह राहू किसी भी व्यक्ति की जीवन में दुरगटना का कारक है ठीक उसी तरह बिल्ली का रास्ता काटने से किसी तरह की अनोहनी होने की असंका बढ़ जाती है। इसका मतलब साफ है कि लोग बिल्ली से नहीं बलकि बिल्ली पर सवार राहू की बज़े से बिल्ली का रास्ता काटना असुमानते हैं बिल्ली की कुछ ऐसी बाते हैं जो असुमानी जाती हैं जैसे दोस्तो अब बात करते हैं कि बिल्ली रास्ता क्यों काटती है बिल्ली के रास्ता काटने के ये रीजन है जिन में से नमबर वन जंगली जानवरों से बचने के लिए दोस्तो हमारे पूरबजों ने एक तरक दिया था कि अगर हम किसी भी रास्ते से जा रहे हैं और रास्ते में काली विल्ली या कोई भी विल्ली आपका रास्ता काड़ दे तो बहां से जाना उचित नहीं है तो दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है कि हमारे पूरबजों ने सिर्व अंद बिसवास में आकर ये मानता बनाई थी बलकि ये मानता इसलिए बनाई थी क्योंकि दर असल उस समय जो सलके और रास्ते थे वो जंगल में या जंगल के आसपास धने पेड़ों एवं जहारियों से होकर बना जाते थे और इनी जंगल जहारियों में जंगली जीब जन्तू भी रहा करते थे जिसमें सेर, बाग एवं अन जंगली जानवर भी रहते हैं और इन जंगली जानवरों के लिए बिल्ली सबसे आसान सिकार होती है क्योंकि बिल्ली की आखे रात में चमकती हैं और अपनी चमकती आखों के करा ये जंगलों में आसानी से दिख जाया करती है इसलिए सुरक्षा को देखते हुए हमारे बजग बिल्ली के राष्टा काटे जाने वाले तरफ से हमेशा माना करते थे जिससे कि उन जंगली जानवरों से हमारा बचाओ हो सके दोश्तों सिंपल सी वात है कि जब जंगली जानवर बिल्ली का पीछा करते हैं तो बहे अपनी जान बचा कर भागती है ऐसे मैं चाहें उसके लिए कोई सा भी रास्ता क्यों ना हो वो हमारे आगे या पीछे से दाई या बाई तरफ से रास्ता काटते हुए निकल सकती है कवी कवी ऐसा होता है कि हमारे घर के आसपास जो कुट्ते होते हैं बहे बिल्ली को देखकर उसका पीछा करने लगते हैं जिससे की बिल्ली अपनी सुरक्षा के लिए कुछतो से डर के भागती है और ये बिल्ली आपके आसपास कहीं से भी किसी भी रास्ते से निकल सकती है। ऐसा भी होता है कि बिल्ली जब भोजन की तलास में बाहर निकलती है तो छोटे जीवजन्तियों जैसे चूहों का पीशा करते हुए भी आपके आसबास से निकल सकती है तो दोस्तो बीडियो में दीगे जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो बीडियो को लैक जरूर करें और इसी तरह की इंटरस्टिंग बीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें बीडियो में आखिर तक बने रहने के लिए आपका धन्नवाद